और हमारी हालत ऐसी होगी, शिकारी आएगा, जाल बिछाएगा, दाना डालेगा, भूल से उसमें फंसना नहीं। अभी भी कुछ लोग जनधन योजना में जाकर के खाता में चेक करते हैं पंद्रह लाख आया कि नहीं आया। ए भाई साहब, अरे आपके नल में पानी नहीं आता है, आपके अच्छे दिन कहां से आएंगे? आपके पड़ोस में साफ सफाई नहीं होती है, आपके खाते में पंद्रह लाख रुपए कहां से आएंगे? फिर भी एक सपना था, है? पहली पहली बार मोदिये, दिल गया हार मोदिये। होता है, कोई चीज अगर आपके सामने इस तरह से बेची जाएगी तो आप खरीद ही लेंगे। हम भी खरीद लिए। और हमसे भी बुरा हाल किनका हुआ, जो 2014 में पहली बार वोट दिए और पहली ही बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपना वोट दे दिए, क्योंकि 545 सीट पे तो चुनाव हुआ नहीं था। 545 सीट पे मोदी जी अकेले लड़ रहे थे। तभी तो टीवी स्टूडियो में चार पत्रकार बैठ जाते हैं और कहते हैं rahul gandhi नहीं तो कौन, नरेंद्र मोदी नहीं तो कौन। अरे यहां संविधान हम पढ़े हैं, उसकी प्रस्तावना पढ़े हैं, उसमें लिखा हुआ है we the people of India, और ये कह रहा है rahul gandhi नहीं तो कौन। ये आपके दिमाग को डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का गेम बना दिया है। अब जबकि समझ लीजिए, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का जो गेम होता है उसमें जीतने के लिए भी पैसा मिलता है और हारने के लिए भी पैसा मिलता है। रेफरी को भी पैसा मिलता है और जो उसके समर्थक होते हैं, जो रोते हैं, रोने के लिए भी पैसा मिलता है और हंसने के लिए भी पैसा मिलता है। इस तरह से वो गेम सेट है। और ये जो राजनीति का गेम सेट किया गया है उसमें हम लोग मूक दर्शक बनकर के इसको देख रहे हैं। याद रखिएगा, यही गलती किसी जमाने में हमारे देश के नागरिकों ने की थी। जब राजे राजवाड़े आपस में लड़ रहे थे तो उनको लगा कि यह राजे राजवाड़ों की लड़ाई है, इसमें जनता का क्या लेना देना है। आज भी हमारे कुछ मित्रों को लगता है कि यह पक्ष और विपक्ष की लड़ाई है, ये congress और bjp की लड़ाई है, ये राइट और लेफ्ट की लड़ाई है, हमको इसमें क्या लेना देना है। याद रखिएगा, ये पक्ष और विपक्ष की लड़ाई नहीं है, ये Modi versus we the people of India की लड़ाई है। इस बात को आप समझ लीजिए। और ये जो we the people of India हैं, उनके जो सवालात हैं, उनके जो मुद्दे हैं, उन मुद्दों को किस तरीके से गुमराह किया जाता है और कौन सा नेक्सस, कौन सा गठजोड़ इस देश के लोकतंत्र को गिरवी रख करके इस देश की संविधान को जला देना चाहता है, मिटा देना चाहता है, इस साजिश को आपको समझना पड़ेगा। नीरव मोदी पैसा लगाए नरेंद्र मोदी पे, नरेंद्र मोदी कहे कि चल उड़ जा पंछी, जीत करके आए, फोटो खिंचाए और गायब। कितना रुपया लेकर के गए? पैंतीस हजार करोड़। और आपको पता है, हमारे आपके जैसा एक फेलो इंडियन सिटीजन जिसको भारतीय होने का अधिकार है, क्योंकि वो भी इसी ज्योग्राफी में पैदा हुआ है, इस हवा में सिर्फ ब्राह्मण का सांस नहीं घुला हुआ है, दलितों का भी हवा है, उसका भी सांस घुला हुआ है। सांस लेते वक्त बोलते हैं कि ब्राह्मण सांस लेकर के छोड़ा है तो हम नहीं लेंगे, दलित सांस लेकर के छोड़ा है तो हम नहीं लेंगे। और प्रदूषण जब फैलेगी तो एयर प्यूरिफायर खरीद रहे हैं ना, हैं? तो सब खरीद रहे हैं ना। ऐसा कह रहा है कि दलित का फेफड़ा खराब कर देंगे और ब्राह्मण का फेफड़ा खराब नहीं करेंगे। यह है बेसिक इशूज, और इस बेसिक इशूज पे इस देश का यूथ चर्चा करे, इस पे बात हो, देश के भीतर एक कैसे बेहतरीन ब्लूप्रिंट तैयार किया जाए इस देश को आगे बढ़ाने के लिए, उस बहस को भटका देने की साजिश चल रही है। और यह गठजोड़ यह है कि पैसा खर्च करेंगे नीरव मोदी के ऊपर सरकार, और सरकार पैसा लेंगे किससे? आपसे। यह मत समझिए कि कोई नेता अपने बाबूजी के घर से किसी पूंजीपति का कर्जा माफ करता है या उसको पैसा देता है, आपका पैसा है। और यह उदाहरण मैं आपको समझाता हूं, कौन बनेगा करोड़पति में जब आप एसएमएस करते हैं तो तीन रुपया कटता है, कटता है कि नहीं कटता है? सही हिसाब है, मेरा हिसाब ठीक है। तो एक करोड़ आदमी अगर एसएमएस किया हो तो कितना रुपया हुआ? तीन करोड़। तो तीन करोड़ में से एक करोड़ दे देंगे किसी को तो क्या फर्क पड़ता है? बिजनेस समझ में नहीं आता है। यह है बिजनेस दोस्त। इस देश में प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि हमने जनधन खाते खुलवाए, बहुत बढ़िया, बजाओ ताली। और खाते जब खुलवाए तो पांच पांच सौ रुपया आपसे डलवाए। और देश का पॉपुलेशन प्रधानमंत्री हमेशा बोलते रहते हैं, क्या कहते हैं? सवा सौ करोड़। अरे सवा सौ करोड़ में से पचास करोड़ भी यदि खाता खुला तो पचास करोड़ गुना पांच, पांच, पांच सौ रुपया कितना हुआ? जोड़ते रहिए, सुनना डालते रहिए। और एनपीए किसका माफ किया गया? किसका कर्जा माफ किया गया? किसान का। किसका माफ किया गया? अंबानी जी का। कितना कर्जा माफ हुआ है सोच के बताइए। उसका फिगर आपको पता है? आपको घर में जितना कमरा होगा सब में भी रखिएगा तब भी जो है बाहर रह जाएगा। तीन लाख सोलह हजार पांच सौ करोड़ रुपया कर्जा माफ किया गया है। और तीन लाख रुपया मोदी जी किससे मांग रहे हैं? आरबीआई से। और नहीं दिया तो पटेल जी को क्या बोले? ओके टाटा बाय बाय सायोनारा।
तीन लाख करोड़। और तीन लाख करोड़ का एक और रहस्य और तिलिस्म है, उसको भी समझ लीजिए। जब नोटबंदी की गई तब प्रधानमंत्री ने लाल किले से कहा, बेहतरीन झूठ बोलते हैं, लेकिन सामने से देखिएगा ना, आपका दिल कहेगा कि कुछ भी हो इस बंदे को तो झूठ बोलने के लिए ऑस्कर मिलना चाहिए। माइक पे खड़ा होकर के उन्होंने कहा कि नोटबंदी के बाद तीन लाख करोड़ रुपया काला धन वापस आया है। तो तीन लाख करोड़ अगर काला धन वापस आया है, लॉजिक लगाइएगा, हम मोदी जी का विरोध नहीं कर रहे हैं, अपना तर्क इस्तेमाल कीजिएगा। तो मेट्रो बनाने के लिए एक लाख करोड़ जापान से कर्जा लेने की जरूरत है? सोचिए ना सर, सोचिए, समझ में आ जाएगा। अरे कोई जन्मजात मोदी विरोधी थोड़ी हम पैदा हुए थे, उनका विरोध करने में मजा थोड़ी आता है। It's bad job, it's not a good job. क्यों करना पड़ रहा है? इसलिए करना पड़ रहा है कि बाप दादे ने जो पेड़ लगाए थे उसका मजा हमने लिया। इस देश में यदि बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का संविधान नहीं होता तो इस देश में पब्लिक एजुकेशन पे पैसा खर्च नहीं होता और पब्लिक एजुकेशन के भीतर एक ही बेंच पे ब्राह्मण और दलित का बच्चा एक साथ बैठ करके पढ़ाई नहीं कर रहा होता। यह है संविधान की ताकत। यह संविधान किसी एक जाति, किसी एक धर्म के लिए नहीं है। यह संविधान इस देश के लिए है और देश देश के लोगों से बनता है तो लोगों के हक और अधिकार के लिए है, न्याय और बराबरी के लिए है। ये जो संविधान की ताकत है, उससे जो हमने पढ़ाई की है, ये हमारी जिम्मेवारी है कि हम इसकी रक्षा करें। उसी प्रोसेस में आप ये देखिए कि एक लाख करोड़ रुपया कर्जा ये ले लिए हैं। नारा क्या लगा रहे हैं? मेड इन इंडिया। बा गुरु जी कहते हैं मेड इन इंडिया, नागपुर में मेट्रो बन रहा है, कंपनी का नाम पढ़े हैं? कहां की कंपनी है? चाइना की है। आप सब लोग देशद्रोही हैं। कहां की कंपनी है? अभी आप सब लोग भी चाइना बोल रहे हैं। आप जी न्यूज क्यों नहीं देखते हैं? आप लोग जी न्यूज देखा कीजिए। यह है मेक इन इंडिया। क्या इस देश की किसी कंपनी के पास इतना स्किल नहीं था क्या? क्योंकि एक नारा है ना, स्किल इंडिया। तो क्या इस इंडिया में इतना स्किल नहीं था कि नागपुर का मेट्रो वो बना सके? नहीं था इनके हिसाब से, क्योंकि ये स्किल इंडिया स्किल इंडिया नहीं है, इसका एस साइलेंट है, यह है एक्चुअली किल इंडिया।
और नोटबंदी से इस देश के छोटे-छोटे जो उद्योग धंधा करने वाले लोग थे, जो छोटे-छोटे व्यापारी थे, उनके उद्योग धंधों को तबाह कर दिया गया और पैसा आपसे लेकर के पूंजीपतियों को दे दिया गया। और जब आरबीआई ने कहा कि इससे ज्यादा नहीं कर सकते भाई, सितार के तार को इतना ही खींचिए जितना में सुर भी निकले, ऐसा ना हो कि टूट जाए। उर्जित पटेल कहा ओके बाय बाय। यह है इस देश के इंस्टीट्यूशन की हालत। एक एक इंस्टीट्यूट को आप उठा करके देख लीजिए, आप चुनाव आयोग को देख लीजिए, आप सीबीआई को देख लीजिए, आप आरबीआई को देख लीजिए, और आप पब्लिक सेक्टर यूनिट जो है उसकी स्थिति देख लीजिए। हर पब्लिक सेक्टर यूनिट को कहा गया कि आपको शौचालय बनवाने हैं, लेकिन शौचालय बनाएगा कौन? आरएसएस के 600 संगठन हैं, 600।